स्वागत है आपका मेरे YouTube channel sm INFO में। 90 days notice period Qiwa पे एक आपने ऑप्शन देखा होगा 90 days notice period. क्या है ये 90 days notice period, और जब ये 90 days notice period आपके Qiwa पे शो होता है उसके बाद आपने कौन से काम नहीं करने, आपकी कंपनी इस 90 डेज़ के दौरान क्या-क्या कर सकती है आपके ख़िलाफ़ जो आपके लिए अच्छा नहीं होगा, और ट्रांसफ़र रिक्वेस्ट डालने से पहले आपने कौन सी चीज़ों का ध्यान देना है, इस वीडियो में इस बारे में बात करूंगा। वीडियो थोड़ी लंबी होने वाली है, वीडियो के एंड तक बने रहिए। बहुत से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इस वीडियो में आपको सुनने को मिलेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें। चलिए देखते हैं आज के टॉपिक के बारे में। 90 days notice period pending completion, 90 days notice period Qiwa पे ये स्टेटस कई लोगों को देखने को मिल रहा है और हो सकता है आने वाले टाइम में कुछ लोगों को देखने को मिले। 90 days notice period का मतलब क्या होता है? मतलब ये है कि जब आपने Qiwa पे अपनी ट्रांसफ़र रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट किया, वहाँ से आपका 90 डेज़ का पीरियड शुरू हो जाता है। अगर आपकी कंपनी ने उस ऑप्शन को क्लिक करके छोड़ दिया तो 90 डेज़ तक आपका Qiwa उसी ऑप्शन पे पड़ा रहेगा, वो स्टेटस चेंज नहीं होगा। ये 90 days notice period है क्या? ये 90 डेज़ का notice period वो है जो कंपनी को दिया गया है किसी भी एम्प्लॉय के ट्रांसफ़र रिक्वेस्ट को अप्रूव रिजेक्ट करने के लिए। 90 दिनों तक वो आपको रोक सकती है। 90 दिनों के बाद अगर आपकी कंपनी ने 90 days notice period डाल दिया है तो आपके 80% चांसेस हैं कि 90 डेज़ के बाद आपकी कंपनी आपका ट्रांसफ़र अप्रूव कर देगी। इसीलिए उन्होंने आपका 90 डेज़ का टाइम वहाँ पे डाल दिया है, क्योंकि 90 डेज़ तक आपकी जो नई कंपनी है जिन्होंने कॉन्ट्रैक्ट भेजा है वो आपको ले लेंगे, इस बात की उम्मीद थोड़ी कम है। लेकिन आप उनसे बात करते रहें कि ऐसा ऐसा पीरियड शो कर रहा है, 90 डेज़ के बाद में आपका ट्रांसफ़र कंप्लीट हो जाएगा, मैं 90 डेज़ के बाद ज्वाइन कर पाऊँगा। तो ये बात आप उनसे करते रहें, उम्मीद है वो इस बात को समझ जाएंगे और 90 डेज़ के बाद आपको ले लेंगे। सोचने वाली बात यहाँ पे ये है कि 90 डेज़ के दौरान क्या आपको कंपनी एग्जिट दे सकती है? अगर कंपनी एक्सेप्ट नहीं करती है तो ये ट्रांसफ़र ऑटोमेटिक हो जाएगा। क्या इस दौरान कंपनी आपको टर्मिनेट कर सकती है? क्या इसके बाद कंपनी आपका सर्विस रिवॉर्ड ज़ीरो कर सकती है? क्या होगा अगर आपका कंपनी आपको ट्रांसफ़र दे दे लेकिन आपका जो सर्विस रिवॉर्ड है वो ज़ीरो हो जाए? तो कुछ ऐसे सवाल हैं इस पीरियड को लेके, उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं एग्जिट की। क्या आपकी कंपनी आपको एग्जिट दे सकती है? तो आपकी कंपनी के पास ये पूरा अधिकार है कि वो आपको एग्जिट दे दे। उसके कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से अगर आप चल रहे हैं, सब कुछ सही चल रहा है, तो वो आपको एग्जिट दे सकती है। लेकिन अगर कंपनी एग्जिट देती है उसके बाद भी आपके पास 60 डेज़ का टाइम होता है। 60 डेज़ के दौरान आप अपनी एग्जिट कैंसिल करवा सकते हैं, नहीं तो आपको जाना होता है। जो वैलिडिटी है 60 डेज़ की है। दूसरी बात, अगर आपका एग्ज़िट लग गया है उसके बाद भी आपका जो जो आपका न्यू एम्प्लॉयर है वो आपका ट्रांसफ़र ले सकता है। अब एग्ज़िट लगने के बाद उसे जो पुरानी कंपनी है उसको बताने की ज़रूरत नहीं है कि आप जा रहे हैं, ट्रांसफ़र ले रहे हैं, क्योंकि उन्होंने आपका एग्ज़िट दे दिया है। अब आपकी एग्ज़िट कैंसिल करा के आप ट्रांसफ़र ले सकते हैं। आपकी जो न्यू कंपनी है वो आपका एग्ज़िट भी कैंसिल करवा देगी और आपका ट्रांसफ़र भी कंप्लीट करवा देगी। तो जो नई कंपनी है उनसे आप बात करते रहें, अपना ताल्लुकात बना के रखें। अगर कंपनी एक्सेप्ट नहीं करती है तो क्या ये ऑटोमेटिक प्रोसेस में आ जाएगा? तो नहीं, ऐसा नहीं है। ऑटोमेटिक प्रोसेस उनका ही होगा जिनका इकामा एक्सपायर है या वर्क परमिट एक्सपायर है। जिनका इकामा वैलिड है, जिनका वर्क परमिट वैलिड है, उनका ऑटोमेटिक ट्रांसफ़र नहीं होगा, उनके करंट एम्प्लॉयर का अप्रूवल चाहिए। अब मैं बात करूंगा इस बारे में कि आपने कौन सी चीज़ें नहीं करनी है 90 डेज़ के दौरान। आपकी कंपनी इन 90 डेज़ में ऑप्शन ढूंढ रही है आपका ट्रांसफ़र कैंसिल करने की, वो कैंसिल कर सकती है अगर आप काम पर बिना बताए नहीं आते हैं, मीन्स नो शो मारते हैं। आपने नो शो नहीं करना है, काम पे कंटिन्यू जाना है। आपकी कंपनी को आपने अपनी तरफ से कोई मौका नहीं देना है। किसी भी फ्रॉड एक्टिविटी में पार्टिसिपेट नहीं करना है। जहां भी आपको लग रहा है कंपनी के साथ फ्रॉड करने की कोशिश की जा रही है, उससे आपने दूर रहना है, उसका पार्ट नहीं बनना है। आपकी कंपनी में ऐसे और भी लोग होंगे जो आपको इस बात के लिए फोर्स कर रहे होंगे कि बताओ कैसे होगा, क्या होगा, क्या करना पड़ेगा, हम भी ट्रांसफ़र ले लें। आपने उनको कहना है कि भाई पहले मेरा ट्रांसफ़र हो जाने दो, उसके बाद मैं आपकी हेल्प ज़रूर करूंगा, आप बिल्कुल भी चिंता ना करें इस बात की। क्योंकि जब आप इस तरीके की एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करते हैं तो ये कंपनी के खिलाफ जालसाजी माना जा सकता है। क्यों? क्योंकि आप खुद जा रहे हैं काम छोड़ के और कंपनी के और चार लोगों को आप ये गाइड कर रहे हैं कि वो किस तरीके से इस कंपनी को छोड़ें। तो आपने ये नहीं करना है, आपने अपना ट्रांसफ़र पहले जो है प्रोसेस कंप्लीट करवा लेना है, उसके बाद आप उनको ज़्यादा बेहतर गाइड कर पाएंगे। तो आपने उस दौरान ये काम नहीं करने हैं। 90 डेज़ आपने बहुत ज़्यादा संभल के रहना है ताकि आपकी कंपनी को कोई ऐसा मौका ना मिले जो वो इसको कैंसिल कर दें। वो कैंसिल भी कर सकते हैं आपकी request with a valid reason, और वो वैलिड रीज़न यही हो सकते हैं कि आप काम पे नहीं आए, बिना बताए हुए आप काम पे नहीं आए, आपने कंपनी के खिलाफ जालसाजी की, आपने फ्रॉड किया कंपनी के साथ। तो कुछ इस तरीके की चीज़ें हैं जो परेशानी क्रिएट कर सकती है। तो आपको संभल के रहना है, इन चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं होना है। इंशाल्लाह आपका काम हो जाएगा, आप ट्राई करते रहें। ट्रांसफ़र लेने से पहले हमें ये करना है कि 90 डेज़ पहले हमने अपनी कंपनी को बताना है, जो कि रेजिग्नेशन का प्रोसेस है। जब हम रिज़ाइन करते हैं, कंपनी छोड़ते हैं, तो हम कंपनी को 90 डेज़ पहले बता देते हैं कि हम काम छोड़ने वाले हैं, हम आपके साथ काम नहीं करना चाहते। कुछ भी रीज़न हो सकता है उसका, जो भी आपको रीज़न सही लगता है वो रीज़न बताएं।
उस हिसाब से आपने जब इन्फॉर्म कर दिया तो कंपनी आपका रिप्लेसमेंट देखती है, आपकी जगह पे कौन आएगा उस काम को संभालने के लिए, कंपनी उसकी तलाश में लग जाती है, वो अरेंजमेंट करने में लग जाती है। आपके ऊपर कोई वायलेशन नहीं होना चाहिए पेंडिंग किसी भी तरह का, चाहे वो ट्रैफिक वायलेशन हो चाहे वो कोई भी वायलेशन हो, वो पेंडिंग नहीं होना चाहिए। कंपनी की तरफ आपका कुछ ड्यू नहीं होना चाहिए। आपने कंपनी को कुछ देना है, आपने एडवांस लिया हुआ है, इस तरीके की कोई भी चीज़ आपकी कंपनी के साथ नहीं होनी चाहिए। ट्रांसफ़र लेने से पहले इन चीज़ों का आपने ध्यान रखना है। ये चीज़ें होने के बाद ही आप ट्रांसफ़र रिक्वेस्ट डालते हैं तो आपके लिए ईजी होगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं आपसे अगली ऐसी एक जानकारी वाली वीडियो में।